भी देंगे
ऐ वतन तेरे लिए।
delhi की पहले भी सरकारें रही हैं, इतने करप्ट मंत्री और मुख्यमंत्री आज तक नहीं आया, तो जनता इसको पहचान चुकी है और इसको आने वाले चुनाव में उखाड़ फेंकेगी।
देखिए, ये जितने भी वरिष्ठ कार्यकर्ता यहाँ खड़े हैं, ये इनका दायित्व बनता है कि जब
हम सबको जोड़ना चाहते हैं, सबको साथ लेके चलना चाहते हैं और यही भारत को संदेश देना चाहते हैं कि एक भारत मजबूत भारत।
delhi की जनता को बेवकूफ़ बनाया गया है। फ्री की रेवड़ी बांटकर arvind kerjiwal ने जो लोगों को लूटा, वो आज delhi की जनता बिल्कुल जान चुकी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं BHAIYA JI GAZAB और मैं हूं आपके साथ Yashasvi Sharma. अभी मैं मौजूद हूं पश्चिमी delhi में और जो आवाज़ ये पीछे आप सुन रहे हैं और जो पीछे आप जितने लोग देख रहे हैं, आज भाजपा की तरफ से श्री वल्लभ भाई पटेल जी के जन्म उत्सव पर भाजपा ने run for unity आयोजित करा है, यानी कि एक marathon उन्होंने आयोजित करी है। और ये लोग ये marathon हर साल श्री वल्लभ भाई पटेल जी के जन्म उत्सव पर आयोजित करते हैं। उनका जो जन्मदिन है, जन्म उत्सव जो है वो 31 अक्टूबर को होता है, लेकिन उस दिन दिवाली है, तो ये जो कार्यक्रम इन्होंने आज आयोजित करा है, तो ये इस marathon से, इस दौड़ से संदेश क्या देना चाहते हैं जनता को और इससे हेल्थ से रिलेटेड दौड़ से कितने फ़ायदे हो सकते हैं, इन तमाम मुद्दों पर हम यहाँ पे आज लोगों से बात करेंगे।
लाइन में आ जाओ, एक बार देखे तो सही कि हम सुंदर लोग हैं, बाद में बेसुंदर हो जाएंगे कोई बात नहीं।
आज आप देख रहे हैं ये सब जो मैसेज जा रहा है बच्चों को दौड़ लगा के, वो यही मैसेज जा रहा है कि सब अनेक हैं पर फिर भी एक हैं।
एक बार लाइन में हो जाओ, चाहे कोई वरिष्ठ महिला है कुछ भी, एक बार लाइन में हो।
यही हमारा एक सबसे बड़ा संदेश है जनता के लिए कि आज हमें यूनिटी के साथ चलना है, जहाँ भी जाना है।
देखो जब दौड़ शुरू होगी ना, आपने सबसे पीछे ही रहना है। हम सारी जिंदगी जीतते रहे हैं, आज हमें इन बच्चों को जिताना है।
जब तक हम यूनाइटेड नहीं रहेंगे तब तक देश का विकास भी नहीं हो सकता। देश के विकास के लिए हम सबका एक होना जरूरी है।
सबसे आगे यही निकलेंगे, आप जितना मर्जी आगे।
run for unity आज ये आयोजित करी है ये दौड़ श्री वल्लभ भाई पटेल जी के जन्म उत्सव पर, इसके पीछे आप जनता को क्या संदेश देना चाहते हैं?
ठीक है ना, ठीक है ना।
देखिए, जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय
में जाते हो, साइज हट के जाते हो ना, जब खाना खाते हो कपड़े खराब होते हैं ना, पहले लाइन में लगो।
भिन्न भिन्न प्रांत थे
चलो भाई, तो ये क्या, ये फोटो सेशन खत्म करवाओ यार।
और उस समय
दीपक जी जरा इनको बोलो जरा।
सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने एकता के डोर के अंदर पूरे देश को पिरोया और विभिन्न प्रांतों को एकत्रित कर कर हमने एक भारत देश की संरचना की।
अरे अविनाश जी, आप भी अपने मंडल के कार्यकर्ताओं को लाइन में लगाओ, जरा लाइन में आओ एक बार, एक बार पीछे ले जाओ। पारस जी
आज के समय के अंदर जो दूसरी पार्टियां हैं वो देश को फिर तोड़ने पे लगी हैं, चाहे जाति के नाम पे, प्रांतों के नाम पे, इसको तोड़ने में लगी हुई हैं। तो एक संदेश देने के लिए जनता को कि जिस तरह लौह पुरुष वल्लभ भाई पटेल जी ने उस समय विभिन्न प्रांत थे, देश आज़ाद हुआ था, अगर उस स्थिति में रहते तो हम एक नहीं हो सकते थे।
हमारे बीच में दीपक शर्मा जी हैं, जो आज दौड़ दौड़ के
वही संदेश माननीय मोदी जी हर वर्ष वल्लभ भाई पटेल जी के जन्मदिन पर ये जनता को देना चाहते हैं कि हमें उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए और हमें प्रेरणा लेनी चाहिए और देश के अंदर एकता जो सबसे बड़ी है, हम एक रहेंगे तो देश ताकतवर बनेगा।
तरुण ढींगरा जी हमारे बीच में, सुभाष के महामंत्री। आवाज कम है।
तो इसका जो हिंदी में रूपांतरण करना, एकता के लिए दौड़, तो देश हमारा एक रहे उसको लेकर इस दौड़ का आयोजन किया जाता है और यही संदेश हम जनता को देना चाहते हैं।
और अगर हम इसको थोड़ा पॉलिटिकल से देखें तो चुनाव जब आने वाले हैं अब दिल्ली में, तो आपको लग रहा है कि भाजपा इस बार दिल्ली में झंडा गाड़ पाएगी, कमल खिला पाएगी? पिछले 27 सालों से नहीं हुआ है।
देखिए, कमल तो खिलेगा। जनता को kejriwal की झूठी नीतियाँ, झूठे प्रचार और झूठ का जितना भी उसने जनता को इस समय बरगलाना था वो बरगला चुका। जनता उसकी सच्चाई समझ चुकी है और उसको पता है कि यह एक करप्ट चीफ मिनिस्टर रहा है, इसके मंत्री करप्ट रहे हैं। आज तक इतने करप्ट दिल्ली की पहले भी सरकारें रही हैं, इतने करप्ट मंत्री और मुख्यमंत्री आज तक नहीं आया।
देखिए, ये जितने भी वरिष्ठ कार्यकर्ता यहाँ खड़े हैं, ये इनका दायित्व बनता है कि जब
तो जनता इसको पहचान चुकी है और इसको आने वाले चुनाव में उखाड़ फेंकेगी।
हमारा एक ही संदेश है, वल्लभ भाई पटेल जी ने भारत के पहले गृह मंत्री बने थे जब आज़ाद भारत बना था। उसके बाद सभी राज्यों को जोड़ने का जो उन्होंने काम करा था, पूरे देश को जगह जगह जाके जो बटा हुआ समाज था उन सबको एकत्रित करने का काम उन्होंने करा था। हम भी चाहते हैं कि आज जो भारत को बांटने की कोशिश कर रहे हैं जो लोग, हम सबको मिलके भारत को, हम चाहे अनेक हो सकते हैं, हमारे भाषाएं अलग हो सकती हैं, हमारी संस्कृति अलग हो सकती है, लेकिन हमारा भारत एक है।
सुभाष नगर झुग्गी से जो आए युवा मोर्चा के साथी और बाकी अपने जो वरिष्ठ कार्यकर्ता हैं वो युवा मोर्चा पीछे रहेंगे क्योंकि दौड़ वो तेजी से लगा के आगे जाएंगे।
हम अपने भारत को मजबूत करने के लिए आज ये run for unity जो है, यही मकसद है। हर वर्ष करते हैं, 31 अक्टूबर को करते हैं, क्योंकि 31 अक्टूबर की दिवाली है, तो इस बार सभी ज़िलों के अंदर ये भारतीय जनता पार्टी का एक हमेशा प्रयास रहता है। हम सबको जोड़ना चाहते हैं, सबको साथ लेके चलना चाहते हैं और यही भारत को संदेश देना चाहते हैं कि एक भारत मजबूत भारत।
जब ब्लड प्रेशर की संख्या लोगों में बढ़ रही है, हार्ट अटैक की संख्या बढ़ रही है, खासतौर पर युवाओं में हमें देखा जा सकता है, तो आप उनको एक क्या संदेश देना चाहते हैं? आप इस उम्र में भी अगर आप दौड़ marathon में आप हिस्सा ले रहे हैं तो आप उनको क्या संदेश देना चाहिए कि वो अपनी हेल्थ, खासतौर पर मेंटल हेल्थ को कैसे अपने वो कंट्रोल रखें?
इनको सवेरे मॉर्निंग वॉक करना चाहिए।
ऐसा करो फिर आप युवा मोर्चा के कुछ साथी ये ट्रैफिक को रुकवाएंगे, अपना पूरे 7:30 होने वाले हैं।
एक्सरसाइज करने से सारे रोग दूर होते हैं। सब भाइयों को, बूढ़े बुजुर्गों को, सभी को योग बहुत जरूरी है।
अभी हमारे बीच में आशीष सूद जी और रजीत अब्बल जी आ रहे हैं, जैसे ही वो आ जाएंगे तो हम दौड़ को शुरू कर देंगे।
योग से सारी बीमारी दूर होती है। मेरा कहना यही है।
जी
नमस्कार।
अभी 5 मिनट का समय
नमस्कार।
आज जो कार्यक्रम हो रहा है इसका एक विशेष महत्व है।
सिर्फ रहेगा और उसके बाद हम दौड़ को शुरू कर देंगे।
Sardar Vallabhbhai Patel एक ऐसे नेता हुए हैं आज़ादी के बाद जिन्होंने 500 से ज़्यादा रियासतों को एक किया था। इसीलिए उनके जन्म दिवस पर हम ये यूनिटी फॉर रन करते हैं।
कोहली साहब,
जिस प्रकार उन्होंने रियासतों को एक किया था, हमारे देश में 3000 से ज़्यादा धर्म, पंथ, समुदाय वो अनेक प्रकार के हैं।
कोहली जी, अशोक जी अपनी गाड़ी आगे कर लो आप।
हम वो सब एक साथ बिना किसी भेदभाव के आज इकट्ठे दौड़ेंगे। ये देश को संदेश देने की बात है कि हम भले ही अनेक हों लेकिन राष्ट्र भावना में हम एक हैं। ये संदेश देने के लिए आज का ये कार्यक्रम हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की सोच है, उन्हीं के दिशा निर्देश पर हर 30-31 अक्टूबर को हम ये कार्यक्रम करते हैं।
ठीक है, भाजपा राष्ट्रवाद की बात करती है, ठीक है, यूनिटी की बात करती है कि उनके लिए सारे धर्म एक हैं। अगर हम बात करें कि आपको लगता है कि दिल्ली में चुनाव जब विधानसभा के होंगे तो भाजपा कमल खिला पाएगी, क्योंकि 27 सालों से ये नहीं हो पाया है, 10 सालों से आम आदमी पार्टी की सरकार है, आतिशी जी गद्दी पे बैठ चुकी है, खैर उनको एक पपेट मंत्री का भी एक टैग दे दिया गया है, सहमत है आप उस बात से?
किनको
आतिशी जी को एक पपेट के मंत्री का नाम दे दिया गया है।
बात सुनी है, ये सारी दुनिया जानती है, ये तो एक पॉपेट है। पीछे से मुख्यमंत्री तो वही है जो जेल से रिहा होके आया है, जो जेल से जमानत लेकर आया है। रिहा होना तो अभी बाकी है। बाकी क्या है कि अब जनता इस बात को अच्छी तरह समझ चुकी है कि ये पार्टी केवल धोखे देती है। आज आप दिल्ली का हाल देखो, आज दिल्ली का हाल क्या है? सीवर ओवरफ्लो, सड़कें टूटी हुई, जिन कूड़े के पहाड़ों का नाम लेकर ये सत्ता में आए थे नगर निगम में, वो कूड़े के पहाड़ वहीं के वहीं हैं। जमुना को साफ करने के लिए ये पिछले 15-14 सालों से हर बार समय बढ़ाते हैं, आज भी वही हैं। और पिछली बार kejriwal जी ने कहा था अगर मैंने इस बार जमुना साफ नहीं करी तो मुझे वोट मत देना। तो आप दुनिया को जो कह रहे हो वोट मत देना, आपको चुनाव ही नहीं लड़ना चाहिए। आपको कहना चाहिए मैं चुनाव नहीं लड़ता, मैं फेल हो गया। तो ये सीधा साधा संदेश है कि दिल्ली बदहाल है, दिल्ली की सिविक सर्विसेज सारी ध्वस्त हो चुकी हैं, आम आदमी पार्टी का आधार खत्म हो चुका है। और इस बार पार्टी ने क्या, जनता ने मन बना रखा है कि दिल्ली में भाजपा की सरकार आएगी।
सरकार चाहिए। चलिए, यहाँ पे महिलाएं भी मौजूद है, महिलाओं से भी बातचीत करते हैं। हाँ जी, क्या नाम है?
मेरा मनप्रीत कौर नाम है।
मनप्रीत जी, ये बताइए, जिस तरीके से भाजपा यूनिटी की बात करती है, सारे धर्म हमारे लिए एक हैं, उस तरह विपक्ष बोलता है कि भाजपा हिंदू मुस्लिम कराती है।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, बहुत अच्छा भाईचारा हमारा सबके साथ। ऐसी कोई हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके साथ एकता है, ऐसी कोई बात ही नहीं। जो विपक्ष की पार्टी है ना, वो पता क्या करती है, फूट डालना चाहते हैं और कुछ नहीं,
भाजपा मतलब आप कहना चाह रहे हैं विपक्ष जो है तो तोड़ना चाहता है,
तोड़ना चाहता है। और हमारी तरफ से नहीं, हमारे सब एक जुटे यहाँ पे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सब ही हैं यहाँ पे। और हमने देश को आगे बढ़ाना है, पार्टी पुल्टी का कोई मतलब नहीं।
आगे बढ़ाना है।
हाँ, देश को आगे बढ़ाना मोदी जी ने। हमारा देश सबसे आगे है। पहले हमारा देश था कि भारत में डर था, अब मोदी जब से आए हैं कोई डर नहीं है हमारे देश को। उन्होंने इतना अच्छा स्कोप बनाया, बाहर की फॉरेन कंट्री सब डरते हैं।
तो कहते हैं आए दिन ट्रेन एक्सीडेंट हो रहे हैं, आतंकवाद बढ़ रहा है, हमारे जवान सेफ नहीं है।
कुछ नहीं है ये सब विपक्षी पार्टी की चाल है, हमें बदनाम करने के लिए, तोड़ने के लिए, सिखों को तोड़ने के लिए, मुस्लिम को तोड़ने के लिए, ये सब चालें चली जा रही हैं।
आप आने वाले चुनाव में क्या कहना चाहेंगे? दिल्ली में चुनाव आने वाले हैं, ठीक है, हर पार्टी अपना एक चोटी का जोड़ लगा रही है जीतने के लिए। आपको क्या लगता है भाजपा कमल खिला पाएगी?
बिल्कुल खिला पाएगी जी। अभी से ही आपने देखा होगा, अभी दिल्ली के अंदर जो 70 सीटों में चुनाव लड़ना है, अभी से ही न्यूज़ में और आपके social media के माध्यम से भी अभी 41 सीटों का मार्जिन हमारे दिखाई दे रहा है। जो भारतीय जनता पार्टी 41 सीटों का जो मार्जिन दिखा रहा है वो social media के अंदर, और आने वाले टाइम के अंदर आप देखना कमल पूरा पूरे दिल्ली में खिलेगा।
लेकिन जिस तरीके से आम आदमी पार्टी लगातार चैलेंज करे जा रही है भाजपा को कि हम ही जीतेंगे, चाहे हम चैलेंज देते हैं, आप चुनाव अभी करा लीजिए।
मैडम ऐसा कुछ नहीं है। देखो दिल्ली की जनता को बेवकूफ़ बनाया गया है। फ्री की रेवड़ी बांटकर अरविंद kejriwal ने जो लोगों को लूटा वो आज दिल्ली की जनता बिल्कुल जान चुकी है। आप देखोगे गली गली में या रोडों पे कितने खड्डे हुए पड़े, उनके एमएलए सोए हुए, उनके निगम पार्षद सोए हुए, और बिल्कुल ज़मीन पर कोई कार्य कोई काम नहीं है। बिल्कुल झूठ की राजनीति खेली है। आप देखो उन्होंने शीश महल में इतने करोड़ों लाखों रुपए उन्होंने लुटाए, एक गली में या कोई छोटी क्लस्टर एरिया में कोई उनका निगम पार्षद नहीं है, कोई एमएलए नहीं है। बिल्कुल झूठी की राजनीति खेली है। आने वाले चुनाव में देखना दिल्ली राजधानी चुनाव के अंदर पूरी भाजपा कमल खिलाएगी और भारतीय जनता पार्टी की विजय प्राप्त होगी।
शीश महल में तो वो बोलते हैं वो मेरा थोड़ी है, सरकारी बंगला है और मैं छोड़ता हूँ, जो भी मुख्यमंत्री होगा वो जहाँ पे वहाँ पे बैठेगा।
अभी आपने देखा होगा शीश महल के अंदर जब एलजी को शीश महल सौंपा गया तो उन्होंने देखा आपने करोड़ों के जो मखमल की उनकी सीट लगाई थी, टॉयलेट सीट लगाई थी या शौचालय जो बनाया था या पर्दे लगाए थे, वो उखाड़ उखाड़ कर वो अपने पर्सनली ले गए, यानी कि उनने अपने पर्सनली व्यक्तिगत के लिए बनाया था। आने वाले कोई भी जो मुख्यमंत्री बैठेगा वो मुख्यमंत्री बैठने से पहले ही वो सारा उखाड़ के ले गए। आपने भी न्यूज़ में देखा होगा और देश की जनता और दिल्ली की जनता भी ये जान चुकी है, बिल्कुल झूठी की राजनीति खेली है अरविंद kejriwal जी ने। और आने वाले टाइम पर देखना जड़ से उखाड़ कर, दिल्ली से उखाड़ कर अरविंद kejriwal को उखाड़ के फेंक देगी।
जी, बहुत मुस्कुरा रहे हैं आप, सुबह सुबह आप दौड़ के लिए आ गए हैं, आनंद आ रहा है।
मुझे आनंद आ रहा है।
इस उम्र में भी आप बहुत मतलब फिट नजर आते हैं।
उम्र से क्या लेना देना, मन जवान होता है तो सब जवान है।
तो आपकी उम्र के जो लोग हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहते हैं हेल्थ से रिलेटेड?
संदेश देना चाहते हैं कि हर समय जवान बने रहिए और भारत के किसी भी काम में भाग लीजिए।
हाँ,
सरदार पटेल के लौह पुरुष थे वो, तो हम कम से कम लौह नहीं तो कम से कम दूसरा पुरुष तो बन ही जाए ना।
क्या लग रहा है इस बार, मतलब चुनाव आने वाले हैं, भाजपा भी अपनी पूरी तरीके से कोशिश कर रही है।
इस बार kejriwal हार जाएगा, पक्की बात है, 100%।
वो तो कहते हैं मैंने तो त्याग दी, सीट छोड़ दी मैंने।
तो कहते रहते हैं ना, वो तो नकली छोड़े है ना, डमी मुख्यमंत्री बना दिया, डमी। जो ही कहते हैं वही वो करती है।
अच्छा, मतलब आपको लग रहा है कि आतिशी जी एक पपेट की तरह उनको बैठाए गए हैं?
यस, यह पपेट की तरह है।
एक सवाल हमेशा उठता है इलेक्शन में, चाहे वो विधानसभा के चुनाव आने वाले हो या लोकसभा के चुनाव आने वाले हो, जहां भाजपा आ जाती है पूरा विपक्ष तिलमिला जाता है कि ईवीएम बिकी हुई है, जांच करवाई जाए।
और जहां जीतती है वह कर्नाटक और तमिलनाडु और केरल में, वहाँ ईवीएम क्या हो जाता है, वो ईवीएम दूसरा हो जाता है। वो हारने पे वो बोलता है, वो अपनी टाइम पास करना है उनको बस, और कुछ नहीं।
स्कूल जाते हैं?
हम्म।
ठीक है, तो आज टाइम निकाला है आपने, भाग लिया है इसमें?
नहीं, मैं तो स्कूल जाता इधर ये हो रहा था तो मैं देखने आ गया इधर।
देखने आ गया, तो पार्ट वार्ट लिया करो थोड़ा।
मैं क्या बैठूं, मैं खुद ही फकीर हूँ, पैसा है नहीं मेरे पे अभी।
अच्छा, आपको लगता है कि भाजपा सिर्फ धर्म के ऊपर वोट बटोरती है, सिर्फ हिंदू मुस्लिम कराती है, उनके पास महंगाई, बेरोजगारी, गरीबी के कोई मुद्दा ही नहीं है?
नहीं जी, इतने सालों से जो, इतने 70 सालों से जो नहीं हुआ, इन 14 सालों में हुआ है। उसको देखिए, जिनको नहीं दिखाई दे रहा उनकी आंखों में पट्टियाँ बंधी हुई हैं।
अगर आप, मैं आपसे पूछूं कि आप भाजपा के कोई 5 काम बताइए जो उन्होंने करे हो देश के विकास के लिए।
देश के विकास के लिए आप एयरपोर्ट्स देखिए, एम्स देखिए, आईआईटीज़ देखिए, कितने सारे स्कूल्स कॉलेज खुल गए, इतनी सारी सड़कें कभी आज तक नहीं बनी, चाइना को पीछे करने पे लगे हैं। आज हम जो है तीसरी चौथी आर्थिक व्यवस्था के ऊपर में बढ़ गए आगे।
वो कहते हैं रोड एक्सीडेंट, ट्रेन एक्सीडेंट इतने हो रहे हैं, आतंकवाद इतना बढ़ चुका है, जवान सेफ नहीं है, जम्मू कश्मीर में आए दिन बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं।
मैडम, आपका पहले का डाटा और आज के डाटा में देखेंगे ना, जितनी ज़्यादा सड़कें बनेंगी थोड़े बहुत एक्सीडेंट में हो सकता है, हम मान सकते हैं थोड़े बहुत एक्सीडेंट, लेकिन सड़कें कितनी ज़्यादा तादाद में बन चुकी हैं हमारी। आज हर बंदा खुश है। हम यहाँ से दिल्ली देहरादून जाते हैं, 2 से 2.5 घंटे में पहुँचने का है। ठीक है, आप पुणे के देखिए कितने अच्छे एक्सप्रेस हाईवे बन चुके हैं।
भाजपा में कोई ऐसी कमी रह गई थी कि दिल्ली में वो 27 सालों से कमल नहीं खिला पाई? अभी तक वो वनवास टूटा नहीं है, अभी भी 27 सालों का वनवास जारी है दिल्ली में।
वनवास टूटेगा मैडम, बहुत ज़रूरी टूटेगा। और हमारे राम जी ने धनुष तो तोड़ दिया है, जो kejriwal के सारे काम है सामने दिखाई दे रहे हैं सबको। अब जो है कमल खिलेगा, बहुत अच्छे से खिलेगा,
2025 के चुनाव में खिलेगा,
बिल्कुल खिलेगा, बहुत ज़बरदस्त तरीके से खिलेगा।
ये बताइए कि पश्चिमी दिल्ली में कमलजीत शेरावत जी सांसद हैं यहाँ से, किस तरीके से यहाँ पे सेफ्टी को लेके, शिक्षा को लेके, स्वास्थ्य को लेके काम हुआ है जब से वो बनी है सांसद?
कि 2 मिनट के लिए मार्गदर्शन करें।
अगर आप देखेंगे सेफ्टी को लेके तो हम सारे सेफ हैं।
आशीष सूद जी हमारे बीच में, उनका भी हार्दिक स्वागत है।
मॉर्निंग में सुबह 7 बजे हम यहाँ पर आ रखे हैं और दौड़ में हिस्सा ले रहे हैं, तो सेफ्टी को लेके तो मेरे ख्याल से हम सारी पूरी दिल्ली सिक्योर है।
थोड़ा थोड़ा पीछे।
आज से 5-10 साल पहले दिल्ली में क्या होता था हमने सबने देखा हुआ है।
भारत माता की, एक बार हाथ उठा के जोर से बोलेंगे भारत माता की।
तो उस हिसाब से जो सेंटर की गवर्नमेंट है तो हम दिल्ली में बहुत सेफ है और बहुत अच्छी तरीके से हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट काम कर रही है।
हमारे जिला के अध्यक्ष बख्शी जी और बाकी सभी सम्मानित मंच, आज की ये जो दौड़ है, ये दौड़ देश की एकता की दौड़ है और ये दौड़ उस इंसान के लिए है जिसने इस पूरे देश को माला में पिरोकर एक भारत माता का रूप दिया।
सुबह सुबह आप लोग उठे, आप लोग दौड़ में भाग ले रहे हैं, तो युवाओं को और जो आने वाली पीढ़ी है आप उनको क्या संदेश देना चाहते हैं हेल्थ से रिलेटेड? क्योंकि आजकल मेंटल स्ट्रेस इतना ज़्यादा बढ़ चुका है, मेंटल स्टेबिलिटी युवाओं में नहीं है, सुसाइड की तरफ वो ज़्यादा बढ़ते हैं, वर्कलोड ऑफिस में इतना है कि वो परेशान हो जाते हैं, घंटों घंटों तक वो सिस्टम पे बैठ के काम करते रहते हैं, सैलरी उनको उतनी मिलती नहीं है।
ऐसे व्यक्ति को याद करते हुए भारतीय जनता पार्टी हर डिस्ट्रिक्ट में युवा बच्चों के साथ ये दौड़ कर रही है।
तो किस तरीके से वो फिजिकल हेल्थ को तो फिट रखे, लेकिन उससे ज़रूरी है कि मेंटल हेल्थ को फिट रखा जा सके।
देखिए, मैं आपको बताऊं, जो हमारी हिंदुस्तान की यूएसपी है ना, वो यूएसपी है आप और मेरे जैसी यंग जनरेशन।
दौड़ का समय हो गया है, हम गेम भी कर रहे हैं। तो मैं सबको इस कार्यक्रम की बहुत शुभकामनाएं करता हूं और ये कहता हूं कि तुरंत अध्यक्ष जी जो भी आगे आदेश देंगे और उसके आगे हम उनके अनुसार आज दौड़ेंगे इकट्ठे और भारत माता की जय के नारे बोलते हुए आगे बढ़ेंगे।
अगर हम विश्व की 5वीं अर्थव्यवस्था बन गए हैं, जो हमारे जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, आप देखेंगे कि आपके हमारे देश के चारों तरफ क्राइसिस है। वहाँ यूक्रेन और <clears throat> रशिया का वॉर चल रहा है, फिर इसराइल का और गाज़ा में वॉर चल रहा है, पाकिस्तान श्रीलंका में इकोनॉमिकल हालत अच्छे नहीं है।
धन्यवाद अजीत जी। सौरभ जी, बस अभी आशीष जी 2 मिनट बोलेंगे, उसके बाद आप ना टी पॉइंट
तो हम एशिया की सुपर पावर है। जहाँ तक रही हमारी यंग जनरेशन की बात, तो यंग जनरेशन ने इतना काम करके दिखाया है।
तो उसके बाद टी पॉइंट पर, हाँ टी पॉइंट पर रुकवा दो, ठीक है ना।
देखो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इंटरनेट वर्ल्ड है, जो हम इंडिया में जाने जाते हैं, अराउंड 80 से 90 करोड़ हमारे इंटरनेट यूज़र है हिंदुस्तान में।
तो हम सभी यहाँ से अभी जैसे ही आशीष जी करेंगे उसके बाद झंडा देंगे अपने कार्यकर्ता, और सभी यहाँ से दौड़ लगाएंगे। और सभी से पुनः निवेदन कि अंत तक, ज़्यादा बड़ी दौड़ नहीं है, 1 किलोमीटर का लगभग ये पैसेज है, तो इसको हम सभी कंप्लीट करें।
वेब एप्लीकेशन है, एक सेकंड में आपके घरों में सामान आता है, तो वो उसी का नतीजा है कि आप जैसे यंग लोग, यंग हमारी पॉपुलेशन ने हमारी इकोनॉमी को बहुत स्ट्रॉन्ग बना रखा है।
तो इसके साथ मैं आशीष जी से निवेदन करूंगा कि वह हमारा मार्गदर्शन करें, उसके बाद हम इसको शुभारंभ करें।
अभी भी जहाँ पूरा वर्ल्ड में क्राइसिस है, हमारी इकोनॉमी 7 से 8% की स्पीड से चल रही है और बहुत स्ट्रॉन्ग है। हमारे जो बैंकों का नेटवर्क है, जो हमारे जो सरकारी बैंकों का नेटवर्क है, चाहे RBI है, चाहे और बहुत सारे बैंकों का हमारा नेटवर्क है, आप उस नेटवर्क का देखिए कि हमारी जो बैंकिंग की जो व्यवस्था है, उसके वजह से हमारे देश में तो कहीं भी मुझे क्राइसिस लग रहे हैं।
सब लोग, सबसे मेरा निवेदन है, जैसा आदेश हुआ है उस फॉर्मेशन में हो जाएं और संकल्प की मुट्ठी भींचिए और दोनों हाथ उठाइए, दोनों हाथ उठाइए, संकल्प की मुट्ठी भींचते हुए दोनों हाथ उठाए और कहे भारत माता की, भारत माता की,
अब अभी आप फेस्टिव सीजन में हैं, आप देखिए हर मार्केट में आपको भीड़ लगेगी, हर गरीब मोहल्लों में ऑनलाइन सामान लोग खरीद रहे हैं। यूपीआई ने फिनटेक वर्ल्ड में इतना रेवोल्यूशन लेके आ गया कि आज पूरा देश हमारा यूपीआई को इम्प्लीमेंट करना चाहता है। तो मेरे ख्याल से हमारा देश बहुत स्ट्रांगली एक अच्छे पाथवे में है और जल्दी ही हम विश्व की थर्ड अर्थव्यवस्था बन जाएंगे।
जिस तरीके से अब जैसे दीपावली आने वाली है, ठीक है, प्रदूषण जो है वो काफ़ी दिन प्रतिदिन दिल्ली में बढ़ता जा रहा है और ये सवाल खास तौर पर बहुत उठता है कि जब दिवाली आती है तभी पटाखों के बैन होने की बात उठाई जाती है, तो उसमें क्या कहना है?
जैसे ही भारत माता की जय बोलेंगे और उसके बाद दौड़ स्टार्ट हो जाएगी।
बैन देखो, ये पोल्यूशन का जो प्रोसेस है ये एक दिन का नहीं है, ये पूरे साल का है। ये इस पे राज्य सरकारें काम कर नहीं पाती हैं, जो सारा ब्लेम खाली दिल्ली के पटाखों के ऊपर आ जाता है। पटाखे तो ये नहीं है कि खाली एक ही दिवाली पे चलते हैं, नया साल भी है और भी त्यौहार है जिन पे पटाखे यूज़ होते हैं, लेकिन खाली पटाखों को दोष देना ऐसा कोई मेरे हिसाब से कोई ठीक बात नहीं है।
run for unity तो यहाँ पे हर साल श्री वल्लभ भाई पटेल जी के जन्म उत्सव पर आयोजित किया जाता है। उन्होंने अपनी राय रखी, लेकिन आपकी क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगली बार मैं फिर मिलूंगी आपसे, तब तक के लिए बने रहिए BHAIYA JI GAZAB के साथ। मैं यशस्वी शर्मा, कैमरामैन प्रदीप के साथ।